गाइस आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं BA 3rd year वालों के लिए इकोनॉमिक्स का ये हमारा कौन सा पेपर है बेटा, इकोनॉमिक्स का ये हमारा First Paper है और इसमें हम यूनिट नंबर फोर को देखेंगे। जो mcq क्वेश्चन देख रहे हैं दो हज़ार इक्कीस के Improvement Exam के लिए। सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि पीडीएफ को डाउनलोड कर ले, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यूनिट नंबर फोर को देखते हैं इस वीडियो में। यूनिट एक दो तीन चार हमने एक यूनिट एक वीडियो में डाली है, दूसरी यूनिट दूसरी वीडियो में, तीसरी यूनिट तीसरी यूनिट, और ये चौथी वीडियो है हमारी इकोनॉमिक्स के First Paper की BA 3rd year वालों के लिए। आप सभी छात्र फटाफट डाउनलोड कर ले पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये क्वेश्चन बोला गया योजना आयोग का गठन कब किया गया। योजना आयोग का जो गठन था वो जो किया गया था वो किया गया था पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास में किया गया था। ऑप्शन नंबर किसकी ओर जाएंगे बेटा, ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन होता है। तो योजना आयोग का जो पदेन अध्यक्ष जिसे नीति आयोग बोलते हैं उसका जो अध्यक्ष होता है वो होता है बेटा प्रधानमंत्री होता है। यह बोला गया है भारत ने आर्थिक नियो-, नियोजन का विचार कहां से लिया। तो आप कहोगे भारत, भारत ने जो आर्थिक नियोजन का विचार था वो कहां से लिया था, आप कहोगे रूस से लिया गया था आर्थिक नियोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है किस पंचवर्षीय योजना के उद्देश्य में गरीबी, जो गरीबी कह सकते हैं उन्मूलन का उद्देश्य था। सभी लोग इसका आंसर देंगे, सभी का आंसर आना चाहिए। बताओ क्या आने वाला है, जो गरीबी उन्मूलन का जो उद्देश्य था वो कौन सी पंचवर्षीय योजना में था। तो आप कहोगे पांचवी पंचवर्षीय, तो आप कह सकते हैं ऑप्शन नंबर सी पांचवी पंचवर्षीय योजना में था। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नियोजन का जो स्वरूप है कौन सा है भारतीय नियोजन का, आप कहोगे क्या कहोगे भैया, प्रणता मूलक कहलाएंगे और प्रणता मूलक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कह सकते हैं प्रणा, जो कह सकते हैं प्रणा मूलक, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है आर्थिक नियोजन उत्पादन और विनिमय की निजी क्रियाओं का सामूहिक नियंत्रण या फिर दमन है, ये परिभाषा किसने दी थी। तो सभी का आंसर आना चाहिए रॉबिन्सन ने दी थी। किसने दी थी, रॉबिन्सन ने दी थी। ऑप्शन नंबर हम बी की ओर जाएंगे। आर्थिक नियोजन का विचार दिया किसने दिया था, आर्थिक नियोजन का विकास, तो आप कहेंगे प्लेटो ने दिया था। ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है अल्प विकसित देशों में सर्व-, सर्वाधिक अभाव रहता है, तो सर्वाधिक अभाव किसका रहता है, अल्प विकसित, अल्प विकसित देशों में सर्वाधिक अभाव रहता है किस चीज का रहता है, तो आप कहेंगे ये वित्त का रहता है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। पूंजीवाद के अंतर्गत नियोजन हो सकता है, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए कमेंट बॉक्स में। हाँ, पूंजीवाद के अंतर्गत नियोजन हो सकता है, तो सभी का आंसर आना चाहिए। दो प्रकार का हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है समाजवाद का तो, समाजवाद का तो आधार ही है, क्या होता है समाजवाद का आधार, आप कहोगे नियोजन व्यवस्था करना समाजवाद का आधार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है विकासशील देशों के नियोजन में कौन सा उद्देश्य सम्मिलित है? तो सभी का आना चाहिए, उपरोक्त सभी सम्मिलित है। एक सामाजिक उद्देश्य भी है, आर्थिक उद्देश्य भी है और राजनीतिक उद्देश्य भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यहाँ बोला गया है विकासोन्मुख अर्थव्यवस्था में नियोजन की सफलता के लिए आवश्यक क्या होता है? तो सभी का आंसर आना चाहिए, उपरोक्त आवश्यक होते हैं। एक तो होता है उद्यमता और साथ ही साथ रोज कह सकते हैं रोजगार प्रधान शिक्षा प्रणाली और उचित राजस्व प्राप्तियां प्राप्तियां होती हैं, उनको ये अवश्य ये आवश्यक तत्व है, इस प्रकार से कह सकते हैं। प्रोफेसर जो थे शुल्ज के अनुसार अल्प विकसित देशों के विकास को प्रवाहित अवस्थाओं में अपने नियोजन का सुझाव किस क्षेत्र की ओर रखना चाहिए? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए, ये कृषि की ओर रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारत में आर्थिक नियोजन का प्रारंभ कब किया गया या कब हुआ था? तो आप सभी लोग कहेंगे एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। आर्थिक नियोजन की शुरुआत कब की गई? तो आप कहेंगे एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है भारत में कौन सा पंचवर्षीय योजना चल रही है? तो आप कहोगे भारत में वर्तमान में कह सकते हैं, तो वर्तमान में भारत के अंदर कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही है? तो आप कहेंगे अब की कोई पंचवर्षीय योजना नहीं चल रही है, क्योंकि बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद में सारा कुछ खत्म हो गया था, आपको ये पता होगा। बारहवीं पंचवर्षीय योजना खत्म थी लास्ट, उसके बाद में नीति आयोग का स्थापना कर दी गई, तो ऑप्शन नंबर यहाँ डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक है? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए, ये जो पंच पांचवी बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी वो आप सभी का आंसर आना चाहिए, बारह से लेकर सत्रह थी तक थी, बस यही एंड था इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में बारहवीं पंचवर्षीय योजना प्रारंभ की गई, तो सभी लोग कहेंगे ये 2012 से अब स्टार्ट की गई थी, तो एक अप्रैल 2012 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगर बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंतिम रूप में रंग रूप से कितने प्रतिशत वृद्धि कर, करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया? तो आप सभी का आएगा 8.2 परसेंट किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारहवीं पंचवर्षीय योजना में सामाजिक सेवाओं का कितने प्रतिशत व्यय का प्रावधान है? तो सभी का आंसर आना चाहिए 34.9 परसेंट का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना हुई, तो राष्ट्रीय विकास परिषद की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ बावन में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतरराष्ट्रीय, यहाँ बोला गया राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष होता है, तो राष्ट्रीय विकास परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो प्रधानमंत्री होता है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है योजना आयोग का नया नाम क्या है? योजना आयोग का नीति आयोग कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीति आयोग का, इसका जो अध्यक्ष होता है वो पीएम प्रधानमंत्री होता है। इसकी बात करेंगे नीति आयोग का अस्तित्व में आया था। नीति आयोग कब अस्तित्व में आया था? जब आप हमारे प्रधानमंत्री बने थे उसके एक साल बाद, तो 26 जनवरी 1950 सॉरी 1915 को अस्तित्व में आया था नीति आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है नीति आयोग के अध्यक्ष होता है, तो मैंने अभी आपको बताया था नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में अपना सॉरी भारत में योजना अवकाश की अवधि थी, तो योजना अवकाश की अवधि कितनी थी? तो आप कहोगे जो भारत में योजना अवकाश की जो अवधि थी वो उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ तक, सेवेंटी सॉरी उन्नीस सौ छियासठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर तक थी। ऑप्शन नंबर हम किसमें जाएंगे, बी की ओर जाएंगे। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत या फिर उसके अंत तक चालू घाटे का लक्ष्य रखा गया, तो वो रखा गया था दोस्तों 2.9% रखा गया, उसका घाटा हुआ था बारहवीं पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर, यहाँ बोला गया है अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? तो आप कहेंगे कौन होगा, जो सेन है, Amartya Sen, option number B की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रत्येक पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई? प्रत्येक पंचवर्षीय योजना जो प्रारंभ की गई थी वो 1 अप्रैल 1951 में की गई थी, हमने पहले भी बोला था आपको। ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, कितने वर्ष बाद जनसंख्या की गणना की जाती है? तो आप कहोगे जो गणना की जाए वो हर 10 साल बाद पंचवर्षीय सॉरी ये जनसंख्या की गणना की जाती है। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं। सभी छात्रों से कहना चाहेंगे चैनल को लाइक करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video, thank you.